Welcome to my YouTube channel Ali Ruhani Duniya. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि khwab mai Machli को देखने की ताबीर क्या होती है या फिर sapne Mai Machli को देखने की व्याख्या क्या होती है। क्योंकि यूट्यूब पर अब तक मैंने khwab mai Machli dekhne ki tabeer या फिर sapne Mai Machli dekhne ki tabeer, सपने में मछली देखने का मतलब, सपने में मछली देखने का अर्थ, सपने में मछली देखने की व्याख्या, बात तो एक ही है। मैंने अब तक पार्ट यानी कि छः वीडियो में अपलोड कर चुका हूँ और मैं हर बार ये समझाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को कि आप किस तरह से सपना देखते हैं, आप मछली को सपने में किस तरह से देखते हैं। क्योंकि काफ़ी सारी वीडियोस मैंने अपलोड की है और हर बार हर वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है, बहुत ही अच्छे तरीके से एक एक पॉइंट पे बात की है। क्योंकि काफ़ी लोग मुझे कमेंट करते हैं, मेरे चैनल पर सत्तर परसेंट मुझे जो कमेंट आती है मेरी यही वीडियोस हैं और मेरी यही वीडियोस हैं ट्रेंडिंग पर कि sapne Mai Machli को देखना या फिर khwab mai Machli को देखने की ताबीर। और मैं बार बार कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को अच्छी तरह समझा सकूँ, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी मानसिक मानसिकता कमज़ोर होती है, उनकी समझ में नहीं आ पाता कि क्या बता रहे हैं और क्या समझा रहे हैं। क्योंकि आपको पता है कि सपने का अर्थ कुछ और होता है। इंसान जो सपना देखता है, इंसान जो ख्वाब देखता है, उसकी ताबीर कुछ और होती है, उसका मतलब कुछ और होता है। और इंसान, कुछ इंसान हमारे ऐसे होते हैं हमारे भाई कि जो सपने में देखते हैं उसको हकीकत समझ लेते हैं। हमने अभी हमारे एक भैया हैं, उन्होंने एक सपना देखा था। वीडियो में तो मैं आपको बताऊंगा कि sapne Mai Machli dekhne का मतलब क्या है, लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर एक बात बताना चाहता हूँ कि सपने का मतलब कैसे बनता है। हमारे एक भैया हैं जिन्होंने अभी सपने के अंदर देखा था कि उनकी चौरासी परसेंटेज यानी कि हाई स्कूल में उनकी चौरासी परसेंटेज आई हैं और उनकी फर्स्ट डिवीज़न आई है, यानी कि वो पास हो गए हैं। अब उन्होंने मुझसे बोला कि भैया हमने ऐसा सपना देखा है। वो इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा खुश थे कि ऐसा होना संभव है, लेकिन ऐसा होना दोस्तों संभव बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इंसान जो सपना देखता है उसका मतलब कुछ और होता है। तो मैं आपको इसीलिए एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कि उसने सपने के अंदर चौरासी परसेंटेज देखा और उसके बाद उसका जब रिज़ल्ट आया तो वो रिज़ल्ट के अंदर फैल आया। तो मैंने उनसे कहा था कि देखना कि सपने का मतलब कुछ और होता है, क्योंकि कुछ लोग विश्वास नहीं करते, कुछ लोग कहते हैं कि भाई सपने का मतलब जो हम देखते हैं वही होता है। तो मैं ज़्यादा बात न करते हुए मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि khwab mai Machli dekhne ki tabeer क्या है, sapne Mai Machli dekhne का मतलब क्या है। दोस्तों सपने से रिलेटेड जितनी भी जानकारियाँ हैं मैं पूरी नॉलेज रखता हूँ और मैं बहुत सारी वीडियो तीन सौ प्लस यानी कि साढ़े तीन सौ वीडियोज़ मैं अपलोड कर चुका हूँ सपने के ऊपर, यानी कि ख्वाब के ऊपर। उर्दू में ख्वाब बोलते हैं और हिंदी में सपने की, सपना बोलते हैं, सपने की जानकारी। तो चलिए दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को पूरा वॉच करेंगे, क्योंकि सपने में मछली देखने का मतलब, मछली मैंने अभी वोटिंग कराई थी तो sapne mai Machli dekhne का जो सपना जो लोगों को आता है वो 80 परसेंट आता है। तो चलिए मैं बात करता हूँ किस तरह सपना देखता है इंसान, कैसे देखता है, किस हाल में देखता है, क्या मतलब बनता है, क्या व्याख्या बनती है, क्या इसका अर्थ बनता है। तो मेन टॉपिक मेरे तीन होंगे। फर्स्ट जो मेरा टॉपिक होगा वो ये होगा, काफ़ी लोग हैं जो छोटी छोटी मछलियाँ देखते हैं सपने में। कुछ लोग ऐसे हैं जो रंग बिरंगी मछलियाँ देखते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो मछली का कलर होता है सेम देखते हैं बिल्कुल, कुछ लोग रंग बिरंगी मछली देखते हैं। तो ऐसे में लोग ये समझते हैं कि अगर हम कलर में देखें मछली तो उसका मतलब कुछ और बनता है, और अगर हम छोटी मछली वैसे देखें पानी के अंदर तो उसका मतलब कुछ और बनता है। दोस्तों ऐसा नहीं है। क्या कारण है, क्या रीज़न है? सेम रीज़न है बिल्कुल। अगर कलर में है तब भी वही कारण है, और अगर कलर में नहीं है तो तब भी वही कारण है। कुल मिला के बात यह है कि छोटी मछली का देखना किसी मुश्किल में आना है, छोटी मछली का देखना किसी परेशानी की बात सुनना है, छोटी मछली का देखना किसी मुसीबत में फंसना है, छोटी मछली का देखना घर में बाधा आने के कारण भी हो सकता है, क्योंकि परेशानियों का जो सबब है वो छोटी मछली को देखना है। दोस्तों मिडिल छोटी मछली का देखना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब देखते हैं कि मछली पकड़ रहे हैं सपने के अंदर और डोर हमारे हाथ में है और छोटी मछली है, तो दोस्तों उसका मतलब ये है कि किसी परेशानी के काम में वो फंसेगा, कोई ऐसा काम करेगा जो उसके सामने दिक्कत परेशानियां आएंगी। अब हम सेकंड पॉइंट पर बात करते हैं कि सेकंड पॉइंट जो हमारा है, एक तो छोटी मछली हो गई। छोटी मछली का कारण यह है कि इतनी मछली होना या फिर इतनी होना या फिर पाँच फुट की, छः फुट की, सात फुट की। अब अगर एक किलो में आती है तो वो नॉर्मल मछली आती है। नॉर्मल मछली का देखना घर में खैर और बरकत का होना है। हालांकि ये माना जाता है कि sapne mai Machli का देखना बहुत अच्छा है, लेकिन मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि किस तरह का सपना देखना अच्छा है, वो मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ। सेकंड पॉइंट पर मैं बात कर रहा हूँ कि अगर नॉर्मल मछली देखें तो घर में बरकत होना या रोज़ी में बरकत होना, काम कारोबार का मिलना, काम कारोबार में जो रुकावटें हैं उनका ख़त्म होना, या फिर किसी मुश्किल से आसानी की राह का रास्ता निकलना, नॉर्मल मछली को देखना। और अगर देखें थर्ड पॉइंट जो मेरा है वो ये है, अगर देखें बड़ी मछली, तो दोस्तों बड़ी मछली मिलने का कारण क्या है? अगर आप देखते हैं कि आप बड़ी मछली पकड़ते हैं या आपने बड़ी मछली कहीं से उठाई है और आप घर में ले आए हैं या आपने अपने घर के अंदर बड़ी मछली देखी है, दोस्तों बड़ी मछली का देखना बहुत ही अच्छा है। मुझे उम्मीद है कि अगर आप बड़ी मछली देखते हैं तो आपके पास कहीं ना कहीं से पैसे आने के असबाब बनेंगे, यानी कि आपको धन प्राप्ति होगी, धन में आपकी वृद्धि होगी। बड़ी मछली का देखना बहुत ही अच्छा है। अगर आप पानी के अंदर देखते हैं कि बड़ी मछली है और डोर आपके हाथ में है और आप अपनी तरफ को खींच रहे हैं, तो उम्मीद ये है कि आपका कोई बड़ा काम सफल होने वाला है। उम्मीद ये है कि कहीं से आपको पैसे मिलने वाले हैं या फिर कहीं से आपको माल मिल सकता है। और अगर आप देखें कि आप मछली को पकड़ रहे थे, बड़ी मछली को, और वो मछली आपसे दूर जा रही है, आप मछली को पकड़ते हैं पानी में और मछली आपसे दूर जा रही है, तो उसका मतलब बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। उसका मतलब ये है कि आपसे, आपके हाथ से कोई ना कोई बड़ा काम छूटने वाला है, आपकी उम्मीदों पर पानी फिरने वाला है, या फिर आप किसी उलझन में आओगे। क्योंकि मछली का दूर जाना, बड़ी मछली का दूर जाना हमारे काम कारोबार में या हमारी नौकरी में या फिर हमारे बिजनेस में प्रॉब्लम आने का सबब है, यानी कि दिक्कत परेशानी हमारे साथ खड़ी होंगी, हमारे कारोबार में रुकावट आएगी। अगर आप देखते हैं कि पानी के अंदर बड़ी मछली आपसे दूर जा रही है, और अगर आप देखते हैं कि आप मछली को पकड़ रहे हैं और मछली को आपके आपने पकड़ लिया है और खींच रहे हैं, उसका मतलब ये भी बन सकता है कि कोई आपके बड़ा काम आप, आपके हाथ लगे। तो दोस्तों बड़ी मछली का कारण ये भी हो सकता है, और एक कारण ये भी हो सकता है कि आपके साथ में बहुत ही अच्छा व्यवहार लोगों द्वारा किया जाए, क्योंकि बड़ी मछली का देखना बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो कुछ लोग मुझसे ये भी कहते हैं कि भाई मछली ही तो है, छोटी हो या बड़ी हो। दोस्तों अलग-अलग ताबीर हैं, ज्योतिषी के अनुसार, हज़रत इब्न सीरीन के अनुसार अलग-अलग बयान किया गया है, अलग-अलग व्याख्या इसकी बताई गई है हमको कि इसका मतलब क्या है, छोटी मछली का मतलब क्या है, बड़ी मछली का मतलब क्या है। दोस्तों अब कुछ लोग ये कहते हैं कि हमने पहले छोटी मछली देखी फिर बड़ी मछली देखी, कुछ लोग ये कहते हैं कि पहले हमने बड़ी मछली देखी फिर हमने छोटी मछली देखी। अब मैं उसका भी मतलब आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने पहले बड़ी मछली देखी और फिर उसके बाद आपने छोटी मछली देखी, या फिर आपने पहले बड़ी मछली पकड़ी उसके बाद आपने छोटी मछली पकड़ी, तो उसका मतलब यह है कि आप मुश्किल में, मुश्किल में थे, मुश्किल से निकल जाओगे। अगर आप पहले बड़ी मछली पकड़ते हैं और उसके बाद छोटी मछली पकड़ते हैं तो उसका मतलब यह है कि आप नॉर्मल थे, आप मुश्किल में चले जाओगे। छोटी मछली का पकड़ना बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बड़ी मछली का पकड़ना कहीं ना कहीं से आपको माल की प्राप्ति जरूर होगी। और हाँ, मैंने देखा है कि कुछ हमारी बहनें ऐसी हैं जो देखती हैं, हमारी सिस्टर ऐसी हैं जो देखती हैं सपने के अंदर, ख्वाब के अंदर कि पेट से होती हैं, यानी कि पेट से महा हमला होती हैं, पेट से होती हैं, यानी कि बच्चे बच्चे का मामला होता है उनके साथ में, तो वो कमेंट करती हैं कि भाई हमने ऐसा देखा है कि मछली देखी है, मछली किस तरह देखी है, मछली ऐसे देखी है कि मछली के साथ में हमने काट कर कुछ सामान उससे निकाला है। तो दोस्तों उसका कारण, उसका रीज़न ये भी हो सकता है कि उनका ऑपरेशन हो। अगर बड़ी मछली उन्होंने देखी है तो उसका मतलब ये बनता है कि उनके साथ में उनका जो, उनके साथ में जो दिक्कत होने वाली है उसमें आसानी होगी। और अगर वो छोटी मछली देखती हैं तो उसका मतलब ये होगा कि उनके साथ में परेशानियां आएंगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। सपने की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ख्वाब की ताबीर, रूहानी सोल्यूशन, जिस्मानी सोल्यूशन, आयुर्वेद से रिलेटेड। और हाँ, हर संडे में शाम छः बजे करता हूँ लाइव स्ट्रीम, जादू टोना सोल्यूशन, रूहानी सोल्यूशन, किसी भी तरह का कोई भी टॉपिक हो, किसी भी तरह का इशूज़ हो, आप संडे शाम छः बजे लाइव स्ट्रीम में आप मुझसे लाइव पता कर सकते हैं। जय हिंद, खुदा हाफिज़।